Hello everyone, welcome to my YouTube channel the political star. आज के इस वीडियो में हम MARSILIUS of PADUA के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये इस सीरीज़ का लास्ट वीडियो है। इस वीडियो में हम MARSILIUS के चर्च के ऊपर क्या विचार थे और उनके अनुसार चर्च का क्या फंक्शन होना चाहिए था, इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Church and MARSILIUS views on church. MARSILIUS के चर्च के व्यूज़ के बारे में जानने से पहले हम ये जानते हैं कि MARSILIUS के अकॉर्डिंग चर्च की क्या ज़रूरत थी। MARSILIUS के अकॉर्डिंग चर्च उस समय क्यों इम्पोर्टेंट था? तो according to MARSILIUS, law cannot reach everywhere so that true function performed by the priest will supplement the action of police and judge by fear of hell. MARSILIUS का ये कहना था क्योंकि कानून हर जगह नहीं पहुँच सकता, इसीलिए जो सही फंक्शन प्रीस्ट के द्वारा परफॉर्म किया जा रहा था उसने पुलिस और जज का काम आसान कर दिया था फेयर ऑफ हेल के का हेल के मदद से। इसके कहने का मतलब ये है कि आपने सुना होगा, कई बार आज भी लोग कहते हैं कि अगर कि गलत काम मत करो वरना तुम्हें नर्क में जाना पड़ेगा। तो उस समय आपको पता होना चाहिए कि मिडीवल पीरियड में रिलीजन का बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस था, तो लोग धर्म कर्म की बातों को बहुत ज़्यादा मानते थे और इसीलिए वो गलत काम करने से बचते थे, जिससे पुलिस और जज का जो काम है वो आसान हो जाता है। क्योंकि अगर वो कोई गलत काम करता तो पुलिस उसे पकड़ के ले जाती और फिर जज के सामने उसकी पेशी होती। लेकिन प्रीस्ट जो थे उन्होंने फेयर ऑफ हेल को इतना बढ़ाया था कि लोग जो थे वो उसके डर से गलत काम करने से बचते थे। तो एक तरह से प्रीस्ट ने लोगों को फेयर ऑफ हेल के ही मदद से गलत काम करने से रोका था। As Christianity says, there is a future life and its well-being depends on accepting those principles and revelations propagated by church. These priests are necessary parts of human salvation, and because this is the ultimate goal of man, and thus there was a necessity of church. Friends, Christianity कहती है कि फ्यूचर लाइफ है, यानी कि डेथ के बाद जो आफ्टर लाइफ होती है वो, और उसका पूरा वेलबींग डिपेंड करता है कि कौन कितना जो प्रिंसिपल्स और रेलेवेशंस चर्च के द्वारा बताया गया है, जो सिद्धांत चर्च के द्वारा बताए गए हैं फॉलो करने के लिए, उसको कौन कितनी अच्छी तरीके से एक्सेप्ट करता है।
और प्रीस्ट जो थे वो ह्यूमन सैल्वेशन को परफॉर्म करने के लिए मदद करते थे। ह्यूमन सैल्वेशन यानी कि जो मोक्ष की प्राप्ति होती है वो कैसी होगी, कैसे की जाएगी, कैसे ध्यान लगाया जाएगा, तो ये प्रीस्ट जो हैं वो बताते थे लोगों को। तो इसलिए वो ह्यूमन सैल्वेशन के लिए एक इंपॉर्टेंट पार्ट बन गए, जो कि हर एक ह्यूमन का अल्टीमेट गोल होता है लाइफ में। और इसीलिए चर्च इन सारे कारणों से इम्पॉर्टेंट था। अब जानते हैं MARSILIUS के थॉट्स स्पेशल स्टेटस को लेके पोप के बारे में। MARSILIUS did not recognise special status of pope. MARSILIUS ने पोप के स्पेशल स्टेटस को रिकॉग्नाइज नहीं किया और लोगों को भी कहा कि उनको इस तरीके का जो स्पेशल स्टेटस है पोप को उसको नहीं देना चाहिए। He did not recognise the hierarchical structure of the church. He observed pope, bishop and all other church personnel are of same rank and thus the spiritual qualification of pope or priest is not different that on of an ordinary churchman, though this is this he established through this he established his spiritual equality and denied special status of the priest or pope. MARSILIUS ने पोप के स्पेशल स्टेटस को रिकॉग्नाइज नहीं करते हुए चर्च के भी हायरार्किकल स्ट्रक्चर को रिकॉग्नाइज नहीं किया, जैसे कि पहले प्रीस्ट, फिर बिशप, फिर सबसे ऊपर प्रीस्ट, फिर पोप, फिर सबसे ऊपर बिशप, इस तरीके का हायरार्किकल स्ट्रक्चर जो था चर्च का उसको उन्होंने रिकॉग्नाइज नहीं किया था। वो पोप, बिशप और अदर जो चर्च पर्सनल थे उन सभी को सेम रैंक का मानते थे और इसके मदद से उन्होंने एक स्पिरिचुअल क्वालिफिकेशन जो थी पोप की और प्रीस्ट की उसको एक ऑर्डिनरी चर्च मैन के जैसा ही माना। इस तरीके से मानते हुए उन्होंने स्पिरिचुअल इक्वालिटी को स्थापित किया और उन्होंने कहा कि चर्च और आ, की स्पेशल जो स्टेटस होता है प्रीस्ट और पोप का उसका कोई मतलब नहीं, क्योंकि एक आम आदमी और एक प्रीस्ट के अंतर, एक आम आदमी और एक प्रीस्ट के बीच में कोई अंतर नहीं है। MARSILIUS on church functions. MARSILIUS के अकॉर्डिंग चर्च का क्या फंक्शन होना चाहिए? MARSILIUS ने कहा कि church has no right claim, rightful claim to any kind of coercive jurisdiction. MARSILIUS ने कहा कि चर्च का किसी भी तरीके के फोर्सफुल जुरिस्डिक्शन पर कोई अधिकार नहीं, वो क्लेम नहीं कर सकता कोई भी किसी भी तरीके का फोर्सफुल जुरिस्डिक्शन, यानी कि वो किसी भी चीज़ों को फोर्सफुली लागू नहीं कर सकता, फोर्सफुली डिसीजन नहीं ले सकता। Second, the clergy has only right to govern और speak for church and not to make it more than a state.
जो क्लर्जी यानी कि जो प्रीस्ट है उनके पास केवल ही केवल अधिकार था कि वो चर्च को संचालित करे और उसके बारे में लोगों को बताए और अपने रिलीजन का इम्पोर्टेंस बढ़ाए। लेकिन चर्च को स्टेट से ज़्यादा दिखाना या उससे बढ़कर दिखाना ये क्लर्जी के पास राइट नहीं है, ऐसा MARSILIUS का कहना था। It has no rightful title of property. उन्होंने कहा कि चर्च के पास कोई हक नहीं है प्रॉपर्टीज़ को अक्यूमुलेट करने का, इकट्ठा करने का। He deprive the church from the power to pass the judgement on heresy. उन्होंने कहा कि चर्च का कोई अधिकार नहीं है जजमेंट देने का, डिसीजंस लेने का किसी पर्सन के, किसी पर्सन के खिलाफ अगर उसने रिलीजन के विरुद्ध अगर कुछ बोला हो तो। उन्होंने कहा कि अगर जो हेरेटिक है उस, उसने अगर कोई गलत काम किया है रिलीजन के विरुद्ध तो उसको प्रॉपर अथॉरिटी के द्वारा पनिश किया जाएगा उसके डे ऑफ जजमेंट के दिन। The heretic will be punished by the proper authority in the other world on the day of judgement. और उसी हेरेटिक ने अगर किसी सिविल लॉ को वायोलेट किया है, यानी कि किसी स्टेट लॉ को वायोलेट किया है, तो फिर उसे पनिश किया जाएगा सिविल अथॉरिटी के द्वारा इसी अर्थ में। फ्रेंड्स, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि किस तरीके से दो वर्ल्ड्स का कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। एक है on the day of judgement, यानी कि जिसको हम लोग आफ्टर लाइफ कहते हैं, और एक होता है इसी अर्थ पर। Church as natural part of state. Marsilio treats to treats the church as a part of the civil authority and naturally comes under the jurisdiction of the state and thus he denied any special treatment for it. MARSILIUS जो थे उन्होंने शुरू से ही चर्च को सिविल अथॉरिटी का एक पार्ट माना था और नेचुरली फिर चर्च स्टेट के जुरिस्डिक्शन के अंडर आ जाता है, और इसीलिए उन्होंने कहा था कि चर्च को कोई भी स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मिलना चाहिए। Reason of this kind of opinion of Marsilio for the church. अब हमने चर्च के रिलेटेड, उसके फंक्शन के रिलेटेड MARSILIUS का व्यूज जान लिया, पर MARSILIUS का व्यूज ऐसा क्यों था? Marsilio painful observed that instead of devoting to spiritual function, the church was engaged in amassing, accumulating property and wealth for the attainment of material and earthly comfort. This was anti-Christianity. Medieval period में चर्च का इम्पोर्टेंस इतना ज़्यादा बढ़ गया कि उसकी जो प्रीस्ट थे वो बहुत ज़्यादा धीरे-धीरे पावरफुल भी होना शुरू हो गए।
जिससे उन्होंने क्या किया कि वो स्पिरिचुअल फ़ंक्शन से फ़ंक्शंस में डिवोट होने के बजाय, यानी कि भक्ति भाव में लीन होने के बजाय क्या करने लगे? वो प्रॉपर्टी और वेल्थ को अक्यूमुलेट करने लगे और वो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा पावरफुल बन रहे थे, अपना वर्चस्व बढ़ा रहे थे। और क्रिश्चियनिटी इसके खिलाफ है। क्रिश्चियनिटी ऐसा बिल्कुल नहीं कहती कि प्रीस्ट को मटेरियल परसूट और कंफर्ट के पीछे जाना चाहिए। तो इसीलिए MARSILIUS ने क्या कहा? MARSILIUS ने क्या किया कि MARSILIUS ने चर्च के इम्पोर्टेंस को ही रिड्यूस कर दिया। चर्च को एक सिंपल डिपार्टमेंट के तौर पे कहा, सेक्युलर गवर्नमेंट का, जैसे दूसरे डिपार्टमेंट्स होते हैं गवर्नमेंट के, और कहा कि अगर प्रीस्ट के द्वारा कोई भी वायोलेशन होगा लॉ का, सेक्युलर लॉ का, तो प्रीस्ट को भी उसी तरीके से ट्रीट किया जाना चाहिए जैसे कि ऑर्डिनरी मैन को ट्रीट किया जाएगा कानून तोड़ने के खिलाफ। So any violation of secular law by the priest to be judged by the judicial department of the government, जैसा कि हर ऑर्डिनरी मैन के साथ होना चाहिए। Proper property of church. The amount of church property is to be decided by the necessities of the priest, thus there is no scope of accumulating property. MARSILIUS ने कहा कि चर्च को उतनी ही प्रॉपर्टी मिलनी चाहिए जितनी कि प्रीस्ट की ज़रूरत है, और इसे ऑटोमेटिकली चर्च जो है वो प्रॉपर्टी एक्यूमुलेट करने से बचेगा। तो ये था MARSILIUS का चर्च से रिलेटेड व्यूज़। अब हम देखते हैं critical analysis. First, although MARSILIUS was against the supremacy of church, it cannot be said that he was against any organization or authority of the church. हमें यहाँ पे बात एक बहुत ध्यान रखनी है कि MARSILIUS जो थे वो भले ही चर्च के इम्पोर्टेंस को ज़्यादा नहीं मानते और पोप के स्पेशल स्टेटस को डिनाई करते हैं, पर MARSILIUS ने कभी भी चर्च के ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ बात नहीं की। उन्होंने ये नहीं कहा कि चर्च नहीं होना चाहिए या पोप जो है उनको आ, उन्होंने रिलीजियस मैटर पर आ, कभी आ, मतलब चर्च, चर्च के अथॉरिटी के वो खिलाफ नहीं थे, लेकिन उन्होंने लोगों को ये समझाने की कोशिश की कि जो स्टेट है वो ज़्यादा ऊपर है। स्टेट का जो प्लेस होता है वो चर्च से कहीं ज़्यादा होता है, क्योंकि वो एक जगह पे, यानी कि स्टेट का मतलब यहाँ पे गवर्नमेंट है, ये याद रखिए। तो गवर्नमेंट जो है वो लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखती है एक जगह से। तो उन्होंने कहा कि स्टेट का जो पोजीशन है वो चर्च से ऊपर है। His whole idea of church state relation may be called patchwork a compromise. उनके पूरे चर्च और स्टेट के जो रिलेशन है उसके आइडिया को हम एक पैचवर्क या एक कॉम्प्रोमाइज़ कह सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि उन्होंने चर्च के अथॉरिटी को रिकग्नाइज करते हुए उसे स्टेट से नीचे माना है। Being a scholar of middle age, he did not try to keep himself above all sorts of religious beliefs, faith and dogmas. अब मिडीवल पीरियड के वे फिलोसोफर थे, लेकिन उन्होंने कभी भी ये कोशिश नहीं की वो रिलीजन से अलग हट के बात करें। उन्होंने रिलीजन के बारे में बात की है, पर उसके इम्पोर्टेंस को रिड्यूस किया है, क्योंकि उस समय रिलीजन के इम्पोर्टेंस को रिड्यूस करना काफ़ी नेसेसरी हो गया था, क्योंकि वो गलत रास्ते पर जा रहा था। और प्रीस्ट जो थे वो अपने आप को बहुत ज़्यादा पावरफुल समझ रहे थे और अपने इम्पोर्टेंस का गलत इस्तेमाल कर रहे थे। अब हम बात करते हैं सबाइन ने क्या कहा है। तो as Sabine says that he did not affect a complete divorce between the state and church. Sabine ने बहुत अच्छी बात कही है। सबाइन ने कहा कि MARSILIUS जो है उन्होंने कभी भी कंप्लीट डाइवोर्स नहीं किया, यानी कंप्लीट सेपरेशन नहीं किया स्टेट और चर्च का। उन्होंने कहा कि चर्च भी होनी चाहिए और स्टेट भी होना चाहिए, पर स्टेट के जुरिस्डिक्शन के अंडर स्टेट, बट स्टेट के जुरिस्डिक्शन के अंडर चर्च को होना चाहिए। The state was mixed with certain religious elements and the church with certain political elements. उन्होंने कहा कि जब भी कोई स्टेट होता है तो वो कुछ रिलीजियस एलिमेंट्स के साथ ही होता है, और जब भी कोई चर्च होता है तो वो कुछ पॉलिटिकल एलिमेंट्स के साथ ही होता है। Under his social setup, the church will discharge its function under the jurisdiction of a state as it one of the part as other authorities, and the people living in the state has two citizenship or membership, that is the members of the state and also that of the church. उन्होंने कहा कि MARSILIUS के अकॉर्डिंग जो सोशल सेटअप है उसमें चर्च जो है वो अपना फंक्शन स्टेट के जुरिस्डिक्शन के अंडर परफॉर्म करेगा, और वो जैसे स्टेट के दूसरे अथॉरिटीज़ होते हैं वैसे ही उसके एक अथॉरिटी के तौर पे रहेगा, और जो लोग हैं वो स्टेट के अंडर रहेंगे दो सिटीजनशिप के साथ। एक उनके पास रहेगा स्टेट का सिटीजनशिप, दूसरा उनके पास चर्च का सिटीजनशिप रहेगा।
अब हम बात करते हैं कंक्लूजन की। Thus, we can say that MARSILIUS' concept of church-state relation is very bold and especially because of the period when he propounded this theory. So, MARSILIUS का जो कॉन्सेप्ट है चर्च को लेकर, उसके फंक्शन को लेकर, उसको बोल्ड कहा गया है, क्योंकि जिस पीरियड, क्योंकि जिस दौरान या जिस समय ये जो जिस तरीके का थिंकिंग इनका डेवलप हो रहा था वो पीरियड बहुत ही ज़्यादा रिलीजियस माना गया है। और उस समय फिर आप ऐसा विचार रखते हैं कि आप चर्च के अथॉरिटी को रिड्यूस कर देंगे और जो प्रीस्ट है उनको स्पेशल स्टेटस नहीं देंगे, उनको ऑर्डिनरी मैन के जैसे ही ट्रीट करेंगे। तो ये अपने में बहुत ज़्यादा अलग और बोल्ड है। फ्रेंड्स, मैंने पहले भी कहा है और लास्ट बार फिर से कह रही हूँ कि MARSILIUS जो है वो मिडीवल पॉलिटिकल थॉट के लास्ट स्कॉलर है, क्योंकि उसके बाद मॉडर्न पीरियड शुरू हो जाता है और मैकियावेली जो है उन वो बहुत ज़्यादा इंस्पायर होते हैं इनके थिंकिंग से। तो आप मैकियावेली को पढ़े तो पहले MARSILIUS के बारे में जान ले, तब आपको होप आपको ये समझ में आया होगा। और ये इस सीरीज़ का लास्ट वीडियो है। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.